नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं आज का खास Jyotish Zara Hat Ke। मैं हूं आपके साथ आपका santosh santoshi। चर्चा आज प्रेम के विषय पर है, जिस विषय में हर कोई जानना और समझना चाहता है। ये विषय है विवाहेतर संबंध। इसमें भी दो कैटेगरी हमने बना दिया है, स्त्री और पुरुष। इसके लक्षण बताएंगे शारीरिक। आज चर्चा करेंगे हम पुरुषों के विषय में, अगली वीडियो में हम बताएंगे महिलाओं के विषय में। प्रिय मित्रों, यह ज्योतिषीय शोध पे आधारित है। इस शोध को करते हुए हमने अपने विवेक का इस्तेमाल किया है। लगभग 500 कुंडलियों से गुजरने के बाद मैं निष्कर्ष निकालता हूं और निष्कर्ष निकालने के बाद भी और कुंडलियां आती हैं जिस पर हम बहुत प्रमाणित तौर पर उन योगों को फलित होता हुआ प्राप्त करते हैं। मित्रों, किसी भी योग को जज नहीं किया जाता। आपकी कुंडली में कोई योग है, आप उससे किसी की पर्सनालिटी को जज ना करें। ज्योतिष विज्ञान की प्रामाणिकता हम बताते हैं। इस योग के आधार पर हम शुभ करने का प्रयास करें, शुभ सोचने का प्रयास करें। अब किसी की कुंडली में है तो उसकी शांति कराई जाए, अगर उसके कारण परिवार बिखर रहा है तो। अगर किसी की कुंडली में है, एक बार जब शांति करा दी जाती है तो ग्रहों का असर पाप फल देने में कम हो जाता है। तो आइए आज हम पहले पुरुषों के निमित्त बताते हैं कि क्या योग होता है जब कोई पुरुष विवाह के बाद किसी के साथ इन्वॉल्व हो जाता है। हमने अभी बताया था कि हम इसमें दो कैटेगरी करेंगे। एक होता है सामान्य इन्वॉल्वमेंट, कि किसी के साथ संबंध बना और बात आई गई हो गई।
दूसरा होता है कि किसी के साथ संबंध बना और बात इतनी गंभीर हो गई कि पत्नी को ही त्यागने की नौबत आ जाए। दो बच्चे तीन बच्चे के बाद भी पुरुष कहता है कि छोड़ देंगे, मार देंगे। अभी मेरे पास जब हम ये वीडियो शूट कर रहे हैं थोड़ी देर पहले एक केस आया छत्तीसगढ़ से कि जिसमें एक पति, ध्यान दीजिएगा, पति विवाह के बाद ही तो कोई पति बनता है, एक पति अपनी पत्नी की इसलिए हत्या करने के लिए बोल रहा कि तीन दिन में तुझे मार दूंगा, क्योंकि उसे अपनी प्रेमिका से विवाह करना है। तो हम ये विषय लेकर के आ गए। शोध चल रहा था पहले से भी, तमाम योग होते हैं, हम उसको कुंडली और डायरी में नोट करते जाते हैं। शोध, रिसर्च, यही आपको प्रमाणित करता है, आपके अंदर आत्मविश्वास भरता है, क्योंकि हम पत्थर बेचने में भरोसा नहीं करते, हम ज्योतिष को जीने में भरोसा करते हैं। हमारे दराजों में पत्थर नहीं होते हैं, हमारे हृदय में शोध होता है, रिसर्च होता है। खैर, तो पतिदेव की कुंडली पंचम सप्तम का अगर संबंध है, योग नंबर एक, पंचम सप्तम का अगर संबंध है तो ऐसा पुरुष विवाह के बाद किसी न किसी के साथ फिजिकल इन्वॉल्वमेंट में आएगा, आ सकता है, नहीं आएगा। योग नंबर दो, सप्तम अष्टम और एकादश का संबंध अगर है, सप्तम अष्टम एकादश का संबंध अगर है तो विवाहेतर संबंधों की बाढ़ सी आ जाएगी। अगर इन तीन ग्रहों में से कौन-कौन, पंचम अष्टम एकादश में से अगर कोई ग्रह चंद्र या शुक्र हुआ तो बाढ़ आ जाएगी, चंद्र शुक्र नहीं हुआ तो दो चार रहेंगे। ये श्योर शॉट कंफर्म बता रहा हूं।
महिलाएं ध्यान दें, अगर किसी पुरुष की कुंडली में शुक्र छह नंबर बारह नंबर में हो, पुरुष की कुंडली में शुक्र राहु के साथ हो, राहु से दृष्ट हो, या चंद्र के साथ हो, चंद्र से दृष्ट हो, अष्टम के साथ हो, अष्टमेश से दृष्ट हो, तो भी विवाहेतर संबंधों की संभावना शत प्रतिशत बन जाती है। ये तो पुरुष के लक्षण हुए। अब उपाय क्या करना चाहिए? राहु, शुक्र और बुध, बुध क्यों? बुध षष्ठेश होता है। राहु, शुक्र और बुध की शांति अगर पत्नी संकल्प लेकर के अपने पति के निमित्त करवाती है तो उसके पति के अंदर का भटकाव रुक सकता है, रुक जाता है। तो इसकी शांति आप समय से करवा लीजिएगा, नहीं तो यह योग परिवार को नष्ट कर देता है। नब्बे परसेंट तलाकों के कारण आजकल Extra Marital affairs ही है। मोबाइल है, व्हाट्सएप है, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, इन सब वजहों से राहु का एक्टिवेशन बढ़ जाता है और आपका सत्यानाश हो जाता है। परिवार बचे, ईश्वर से प्रार्थना होती है। दूसरी वीडियो में हम बताएंगे कि स्त्री के भटकने का कारण कौन-कौन सा है और किन ग्रहों से होता है। जरूर देखिएगा हमारा अगला एपिसोड। नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रहदीप, व्यापार के लिए बुध ग्रहदीप, संतान के लिए संतान गोपाल।
धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।